हेलो साथियों, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है study Circle 360 में। साथियों, जिस तरीके से आपने पिछले वीडियो में हमारा साथ दिया, हम आशा करते हैं आप इस वीडियो में भी ऐसा ही साथ देंगे। साथियों, हम DMRC की जो प्रीवियस ईयर का पेपर electrician के लेकर के आए हैं, इसमें हमने पिछले दिनों में 21 क्वेश्चन सॉल्व किया था। आज उस, उस पेपर का उसके आगे का पेपर सॉल्व करेंगे। साथियों, एक बार एक बात हम आपसे कहना चाहते हैं कि वीडियो ध्यान से अंत तक देखें, क्योंकि हम इस वीडियो, इस पेपर में हम केवल क्वेश्चन हल करना नहीं बताते हैं, हम ये भी बताते हैं कि एग्जाम में अगर क्वेश्चंस आते हैं तो आपको कैसे सॉल्व करना होता है। तो साथियों, अगर वीडियो आपको अच्छा लगता है तो लाइक और शेयर ज़रूर करें। जो भी हमारे चैनल पर नए व्यूअर आए हैं, ये कृपया चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको ऐसे ऐसी वीडियो आपको मिलती रहे। साथ में बेल आइकन भी दबा दें ताकि आपको सबसे पहले नोटिफिकेशन मिल जाए। तो आइए साथियों, देर ना करते हुए स्टार्ट करते हैं। कह रहा है कि माध्यमिक वेस्टर्न मतलब सेकेंडरी वाइंडिंग में वोल्टेज गिरावट उत्पन्न होती है, जो माध्यमिक वेस्टर्न यानी कि सेकेंडरी वाइंडिंग में टर्मिनल वोल्टेज में गिरावट का कारण बनती है, जबकि प्राइमरी वाइंडिंग प्राइमरी वोल्टेज स्थिर रहती है। नो लोड से फुल लोड तक सेकेंडरी वोल्टेज में होने वाली गिरावट को क्या कहा जाता है? साथियों, इसमें कुछ नहीं है, आपको ये पूरा जो कहानी यहाँ से यहाँ उन्होंने बता दिया है, इसमें कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। इसमें आप ये कंसेप्ट है आपका कि जब भी कोई अगर ट्रांसफार्मर है, कोई भी ट्रांसफार्मर होता है, इसकी जो वाइंडिंग, जो सेकेंडरी वाइंडिंग होती है उसमें ही केवल वोल्टेज का वेरिएशन होता है, यानी कि उसमें ही वोल्टेज वेरिएट कर सकता है या अधिक या कम हो सकता है, लेकिन जो प्राइमरी वाइंडिंग का वोल्टेज होता है वो समान रहता है। तो इसमें उन्होंने यही बताया है। बाकी केवल जो आपका आंसर देने के लिए जो आपके लिए क्वेश्चन पूछा गया है उसमें केवल ये कह रहा है कि जो नो लोड से फुल लोड तक सेकेंडरी में वोल्टेज की गिरावट होती है उसे क्या कहते हैं। तो साथियों, आप सभी को मालूम होगा, आप पढ़े होंगे, जो वोल्टेज का रेगुलेशन होता है इसका मतलब ही होता है जो सेकेंडरी का वोल्टेज हो V S minus V primary और उसके बाद से आपको वी पी एस और इनको अगर मल्टीपल कर दें हंड्रेड से तो हमारा क्या हो जाएगा, ये हमारा वोल्टेज रेगुलेशन हो जाएगा साथियों। तो इस प्रकार से इसका आंसर, राइट आंसर क्या हो जाएगा, वोल्टेज रेगुलेशन, ट्रांसफार्मर का जो वोल्टेज रेगुलेशन होगा ये होगा। तो साथियों, वोल्टेज रेगुलेशन का मतलब आप याद रखिएगा। आइए साथियों, अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा है, घरेलू या औद्योगिक बिजली के स्थापन की बिजली खपत यानी किलोवाट जो घंटा होती है, आपको साथियों पता होगा जो घरेलू बिजली खपत होती है इसको हम किलोवाट आवर में ही नापते हैं, किलोवाट आवर्स में। साथियों ये हमारा अगर ये कह लें कि व्यावसायिक ऊर्जा, विद्युत ऊर्जा का जो मात्रक पूछा जाता है, बहुत बार पूछा गया है, तो आप याद रखिएगा जो व्यावसायिक विद्युत ऊर्जा का जो मात्रक यूनिट होता है वो के के डब्ल्यू एच होता है। को मापने के लिए निम्नलिखित में से कौन सा एनर्जी मीटर का इस्तेमाल किया जाता है? साथियों जो भी हमारे घर घरेलू होंगे तो सिंपल सी बात है, जब घरेलू बोल दिया तो सिंगल फेज की सप्लाई होगी, ऐसे आप पकड़िए। आप ऐसे आपको ऐसे आपको कुछ नहीं करना है, आपको क्वेश्चंस पढ़ने हैं और उसके बाद से अगर आपको मैं पिछले वीडियो में बताया था, अगर क्वेश्चंस आपको एक बार में नहीं समझ में आते हैं तो आप दो बार और तीन बार पढ़ सकते हैं, क्योंकि जितने क्वेश्चंस आसान होते हैं अगर आप एक बार में अगर जल्दीबाजी में अगर क्वेश्चन अगर लगा देते हैं आंसर तो मैक्सिमम चांस होते हैं आपको क्वेश्चन पता होते भी आप गलत कर देंगे। इसलिए अगर आपको क्वेश्चन थोड़ा सा भी डाउट हो रहा है, थोड़ा सा भी नहीं समझ में आ रहा है, तो दो से तीन बार आप रीड जरूर करें, जिससे आपका जो कॉन्फिडेंस लेवल और आपको समझ जो क्वेश्चन का पकड़ है ये आपको पता चलता रहेगा। तो साथियों तो आपको इसमें देखिए एक एक वर्ड जो घरेलू या औद्योगिक जो बिजली का स्थापन किया गया है, इसमें खपत जो है, इसमें कोई भी होगा, मान लीजिए अगर घरेलू की बात करता है तो उसमें सिंगल फेज की एनर्जी जाती होगी, सिंगल फेज सप्लाई है तो सिंगल फेज एनर्जी आप एनर्जी मीटर आप इस्तेमाल करें। एनर्जी मीटर की बात क्या है, मेगर तो हम जानते ही हैं, मेगर हम हाई रेजिस्टेंस को मेजर करने के लिए किया जाता है। बाकी थ्री फेज फोर वाले एनर्जी मीटर का कोई मतलब ही नहीं है क्योंकि ये हमारे इंडस्ट्रियल के लिए यूज होता है। तो इस तरीके से इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, थ्री नंबर। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा है motor converter set, motor converter set एक मोटर और एक जनरेटर बनाया बनाया गया है, समग्र उपकरण है जिसे युग्मित कपल किया जाता है। इसके कहने का मतलब यह है साथियों, जो हमारा मोटर कन्वर्टर सेट होता है, मोटर एमजी सेट इसको बोल सकते हैं, एमजी सेट, तो इसमें जो मोटर होता है और एक जनरेटर होता है, ये आपस में किस प्रकार से कनेक्ट होते हैं। तो साथियों हम बता दें, जो मोटर मोटर कन्वर्टर सेट होता है ये आपस में मैकेनिकली तो कनेक्ट होते ही होते हैं, साथ ही साथ इलेक्ट्रिकली भी कनेक्ट होते हैं। क्यों? क्योंकि मान लीजिए ये जनरेटर है और ये क्या है हमारे पास मोटर है, तो जो जनरेटर से बिजली सप्लाई हमारा उत्पन्न होती है ये हमारा फीड कर दिया जाता है मोटर में। जो जनरेटर से हमारी इलेक्ट्रिसिटी जनरेट होती है उसको हम मोटर में फीड करके मोटर को चला लेते हैं और इसको जो लॉसेज वगैरह होते हैं इसको मेंटेन करने के लिए मैकेनिकली भी कनेक्ट कर देते हैं। तो इस तरीके से आपको मिल जाएगा कि जो विद्युत और यांत्रिकी दोनों तरीके से हम कनेक्ट करते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा है, अगला कह रहा है कि को मतलब किसको ग्राइंडिंग करने हेतु कर करके सॉरी ये कह रहा है को ग्राइंडिंग करके टेपों को पुनः तेज किया जाता है। इसका कहने का मतलब है साथियों कि इसमें कौन है जिसको हम ग्राइंडिंग करके जो टेप हैं को पुनः तेज, मतलब कि टेप का मतलब क्या है, आप ये देखिए जो बांसुरी इसमें दे रहा है, इसमें कुछ नहीं है, बांसुरी में आप बार बार टैप करके जो है कि आप ग्राइंडिंग करेंगे तो उसकी आवाज़ जो है वो जल्दी जल्दी करेंगे तो वो टेप फास्ट होता है, इसको आप याद रखिएगा। ये जनरल क्वेश्चन दे दिया, दे दिया है टेक्निकल में। बाकी अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा है आर्मेचर वाइंडिंग को निम्नलिखित में से कौन में से कौन से विकल्प से आर्मेचर कोर के सही आकार और माप की वाइंडिंग माप में वाइंडिंग की जाती है। अब ये देखिए बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, अगर आपको नहीं समझ में एक बार और पढ़ते हैं। देखिए कर आर्मेचर को निम्नलिखित में से कौन से विकल्प से, इसमें आर्मेचर वाइंडिंग की बात करा है और विकल्प के आधार पर आपसे पूछा है, से आर्मेचर कोर के सही आकार और माप का माप में वाइंडिंग की जाती है। अब ये जो वाइंडिंग की गई है उसका आकार और माप की बात पूछ रहा है और किस प्रकार से निम्नलिखित में। अब इसमें दे रहा है एनिमल तांबे की तार, और हमेशा याद रखिए दो साथियों, जितने भी होते हैं हमारे पास, एक चीज़ याद रखिए, जितने भी हमारे या तो हो ट्रांसफार्मर हो, या तो ट्रांसफार्मर की बात करें या फिर मोटर की बात करें, ये जितने हैवी करंट्स वाले हमारे इक्विपमेंट होते हैं, जितने मशीन डिवाइस होते हैं, सारे में कॉपर वायर की वाइंडिंग की जाती है। किसकी? कॉपर वायर की वाइंडिंग की जाती है, क्योंकि इसकी धारा वहन क्षमता अधिक होती है और इसमें ये एल्युमिनियम के सापेक्ष इसकी कंडक्टिविटी ज़्यादा होती है, इसलिए हम नहीं चाहते कि मशीन में कोई ज़्यादा लॉस हो, इसलिए हम हमेशा कॉपर की वाइंडिंग लॉस कॉपर की वाइंडिंग का इस्तेमाल करते हैं। इसको आप हमेशा याद रखिएगा, जहाँ भी आपको वाइंडिंग की बात आए तो आपके दिमाग में तुरंत प्रिंट हो जाना चाहिए कि जो वायर लगा होगा, कंडक्टर लगा होगा, वो कौन सा होगा, कॉपर का होगा। साथ ही साथ साथियों अब उसको एनेमल्ड की बात कर रहा है। एनेमल्ड का, का मतलब कुछ नहीं होता है, जो ये मान लीजिए हमारे पास कंडक्टर होता है, इस पर हम क्या करते हैं, वर्निश का एक परत चढ़ा देते हैं, वर्निश का, तो ये क्या होता है, थोड़ा इंसुलेटिंग आ जाता है, जबकि इसलिए कि बगल बगल में मान लीजिए यहाँ वाइंडिंग करते हैं तो ऐसे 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 करते हैं, तो ये जो वाइंडिंग का ओवरलैप हो रहा है, ये जो तार का ओवरलैप हो रहा है, इससे शॉर्ट सर्किट ना हो, इसके लिए हम क्या करते हैं, वर्निश का लेयर चढ़ा देते हैं, उसी को एनेमल्ड कहते हैं। तो इस हिसाब से राइट आंसर क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा। इसमें देखिए तांबे का तार इस यहाँ दे रहा है, लेकिन ये सिंपल तांबे का तार है, यहाँ शॉर्ट सर्किट हो जाएगा, इसलिए इसको हम नहीं लगाएंगे। और बाकी तो दो में देखिए एल्युमिनियम दे रखा है, यहाँ भी एल्युमिनियम दे रखा है, तो दोनों तो ऑप्शन तो वैसे ही आपको कैंसिल कर लेंगे अगर आपको पता होगा तो। आइए अगला देखते हैं। अगला देखिए कह रहा है कि ट्रायक के बराबर होता है। साथियों कुछ नहीं, ट्रायक क्या है, ट्रायक कुछ, इसको ट्रायक ऐसे लिखते हैं, मान लीजिए ट्रायक है। ये हमारा जो ट्रायक होता है साथियों, ये तीन पिन मतलब कि तीन टर्मिनल वाला एक एसी डिवाइस होता है, जो कुछ नहीं एससीआर के जो अगर हम समांतर में दो एससीआर ले लें, दो एससीआर ले लें और उसको एंटी पैरेलल समांतर में जोड़ दें, एंटी पैरेलल, मान लीजिए एक एससीआर मेरा यहाँ है और एक एससीआर क्या हो, इस तरीके से हमने बना लिया और दोनों को हम क्या करें एंटी पैरेलल में जोड़ दें और उसके बाद से यहाँ से एक गेट टर्मिनल निकाल दें, गेट, और यहाँ पे मान लीजिए एनोड हो गया और ये क्या हो गया कैथोड हो गया। साथियों ये क्या हो गया मेरा ट्रायक हो गया। अगर इसी एंटी पैरेलल में से, इसी एंटी पैरेलल में से अगर गेट टर्मिनल नहीं निकला है तो ये समझिए कि डायक हो जाएगा, यानी कि दो डिवाइस। अब ट्रायक से, अब ये ट्रायक वर्ड कहाँ से आया, क्योंकि इसमें तीन टर्मिनल होता है इसलिए हम ट्रायक बोल देते हैं। और लास्ट में ट्रायक जब लिखते हैं तो ये एसी डिवाइस होता है, ट्रायक एसी डिवाइस है, इसलिए हम क्या करते हैं इसका नाम हो गया ट्रायक। साथियों ये देखिए अब बता दें हम, ये हो गया हमारा ट्राई से हो गया क्या, ट्राई से हो गया हमारा तीन टर्मिनल और एसी डिवाइस है इसलिए यहाँ पे एसी आ गया। इसी प्रकार से डायक आता है, डायक की बात करते हैं तो डाई से हो गया आपका दो टर्मिनल और एसी से मतलब एसी पे काम करने वाला इक्विपमेंट होता है। इस तरीके से आप याद रखिएगा। और दोनों में क्या होते हैं, दोनों में क्या होते हैं, जो एससीआर होता है, एससीआर तो आप देखे ही होंगे, एससीआर का जो सिंबल है ऐसे बनता है, एनोड होता है, कैथोड होता है, गेट होता है। जो दो एससीआर अगर एंटी पैरेलल में हम जोड़ दिया जाए तो हमारे डिवाइस बन जाते हैं ट्रायक और डायक। बस अंतर इतना होता है, ट्रायक में गेट लगा होता है, डायक में गेट नहीं लगा होता है। आगे देखते हैं, आगे की बात करते हैं। कह रहा एक पदार्थ के एक इकाई घन के विपरीत तरफों के बीच पारित होने पर करंट में पैदा हुए प्रतिरोध को प्रतिरोध को के के रूप में परिभाषित किया जाता है। अब साथियों अगर आपको क्वेश्चन नहीं समझ में आया तो एक बार और पढ़ते हैं। देखिए कह रहा है एक पदार्थ की इकाई घन के विपरीत तरफों के बीच पारित होने वाले होन पारित होने पर करंट में पैदा हुए प्रतिरोध को, करंट में पैदा हुए, जैसे मान लीजिए कोई हमारा है एक घन मीटर ले लेते हैं, मान एक का एक का जो है लंबाई भी हो और इसका ये क्या हो ऊंचाई भी हो एक का हो और एक का चौड़ाई भी हो अपना, एक का ये हो गया एक घन मीटर का। और इसमें अगर कोई हम करंट फ्लो करा रहे हैं उसके इस एक घन एरिया एक घन मीटर जो वॉल्यूम होगी इसकी आयतन होगा, इसमें जितना प्रतिरोध उत्पन्न होगा उसको हम क्या कहते हैं विशिष्ट प्रतिरोध। विशिष्ट प्रतिरोध, अभी आपको विशिष्ट प्रतिरोध का डेफिनेशन पता होगा तो आपको पता चल जाएगा। विशिष्ट प्रतिरोध का ही होता है कि घन मीटर के अंतर्गत जो करंट हमारी फ्लो होती है उसमें जितना प्रतिरोध काम करता है उसी को हम क्या कहते हैं साथियों, उसी को हम विशिष्ट प्रतिरोध कहते हैं। इसको याद रखिएगा, ये डायरेक्टली आपका डेफिनेशन से दे रखा है इन्होंने। अगला देखते हैं, अगला करा है डीसी शंट मोटर के तीन टर्मिनल स्टार्टर में निम्नलिखित में से कौन से भाग में विद्युत चुंबकीय विद्युत चुंबकत्व है होता है जिसे फील्ड करंट द्वारा चुंबकीय या मैग्नेटाइज किया जाता है। साथियों कुछ नहीं, थ्री थ्री पॉइंट स्टार्टर की बात कर रहा है। थ्री पॉइंट स्टार्टर में कुछ नहीं होता है, इसमें जो है कि आपका नो नो बोल्ट कॉइल और ओवरलोड कॉइल होती है, ये होता है। तो जो नो बोल्ट कॉइल होती है ये हमारा सीधे डायरेक्टली आपकी फील्ड के पैरेलल में जुड़ा होता है, फील्ड के सीरीज में जुड़ा होता है, और इसी के कारण फील्ड में करंट अगर हमारा चुंबकित हो जाए या फिर करंट बढ़ जाती है या फिर घट जाती है तो इससे क्या होता है, नो बोल्ट जो कॉइल होती है, ये जो नो बोल्ट कॉइल होती है ये हमारा डीमैग्नेटाइज या मैग्नेटाइज हो जाती है। तो इस तरीके से इसको याद रखिएगा, थ्री जो नो बोल्ट कॉइल होती है उसके कारण ये होता है। बाकी अगला देखते हैं, अगला बहुत अच्छा दिया है, कह रहा है कोरोना वोल्टेज पर होता है। तो हमेशा याद रखिए साथियों, हमेशा याद रखिए जो ब्रेकडाउन वोल्टेज होता है, ब्रेकडाउन वोल्टेज इससे कम वोल्टेज पर ही कोरोना हो सकता है। अब देखिए साथियों कोरोना का मतलब क्या हुआ कि अभी देखिए जो हमारा ये मान लीजिए जा रहा है, ये एक होता है क्रिटिकल वोल्टेज और एक होता है ब्रेकडाउन वोल्टेज, इसको याद रखिए। जो कोरोना होता है वो क्रिटिकल वोल्टेज, क्या क्रिटिकल वोल्टेज से अधिक वोल्टेज पे होता है, लेकिन जो ब्रेकडाउन वोल्टेज होता है उससे कम वोल्टेज पे होता है। ये चीज़ याद रखिए, विजुअल क्रिटिकल वोल्टेज होता है ये इससे ज़्यादा होना चाहिए और क्या होना, बीडी से क्या होना चाहिए, कम होना चाहिए। जब आप फार्मूला करें आपको पता होगा इसका, तो उसमें आता है V C minus V D, इस तरीके से स्क्वायर के रूप में आता है। दैट मीन्स हम कह सकते हैं कि ये जो वी डी होता है ये कम से कम रखा जाता है और वी सी जो है ज़्यादा से ज़्यादा होगा, मतलब वी सी ज़्यादा से ज़्यादा रखेंगे तो ज़्यादा सही रहेगा, कोरोना लेट में होगा। अब कोरोना क्या है, कोरोना कुछ नहीं साथियों, जो कोरोना होता है ये इसके जो कंडक्टर होता है इसके आसपास जो है आर्क वगैरह मतलब कि ब्लूनेस जो है कि जनरेट करता है, हिसिंग की आवाज़ आने लगती है। इससे घाटा ये होता है कि जो हमारा कंडक्टर लगाते हैं इसमें क्या होता है, कंडक्टर जो हमारा कोराइड हो जाता है, मतलब कि सर क्षरण होने लगता है कंडक्टर का, और मान लीजिए कि अगर क्षरण हो गया तो ये जल्दी ख़राब हो जाएगा। इस तरीके से इसके डिसएडवांटेज हैं। बाकी अगर एडवांटेज की बात करें तो कंडक्टर का जो एरिया होती है, एरिया मतलब कि जितना करंट फ्लो हो रही है वो मान लीजिए पहले इतने ही क्षेत्र में करंट फ्लो हो रही थी, लेकिन अब ये एरिया बढ़ जाएगी और यहाँ से लगा के यहाँ तक ऊपर तक की जो है कि करंट फ्लो होने लगेगी। और मान लीजिए आकाशीय बिजली वगैरह आता है तो जब एरिया बढ़ जाएगा तो ईजिली ये पास कर लेगा। तो ये सब फायदे होते हैं और ये नुकसान होते हैं, बाकी इसको याद रखिएगा। अगला देखते हैं, अगला कह रहा है अधिकतम एसी वोल्टेज जो रेक्टिफायर के एनोड और कैथोड के बीच सुरक्षित रूप से लागू किया जा सकता है उसे कहा जाता है। अभी देखिए ये इन्होंने जो ऑप्शन वगैरह दी हैं इन्होंने गलत दे रखा है, इसलिए जो है कि इसको हम क्वेश्चन को क्या करते हैं तो छोड़ देते हैं। इन्होंने ऑलरेडी देखिए मेंशन कर दिया है कि जो आंसर क्वेश्चन है ये रॉन्ग है, इसलिए इसको जो है इग्नोर कर दिया गया है। तो बाकी ये इन्होंने ऑप्शन में सेट नहीं कर पाया है तो इसलिए हम इसको इग्नोर कर देते हैं। आइए हम भी इग्नोर कर देते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। अगला देख लेते हैं।
अगला कह रहा है एसी पर डी एसी पर डीसी मोटर चलाने चलाने के लिए आवश्यक परिवर्तन की पहचान करें। इसके कहने का मतलब यह है कि अगर कोई डीसी मोटर हो, अगर कोई डीसी मोटर हो और इसको हम एसी सप्लाई देते हैं, एसी सप्लाई देते हैं तो हम क्या परिवर्तन कर दें कि वो इजली मतलब आसानी से बिना ज़्यादा लॉस किए, बिना ज़्यादा नुकसान किए वो चल सकता है। बस इनका मतलब ये है। तो ये देखा कम्यूटेशन में वृद्धि, इसका कोई वो नहीं है, लेकिन ये जो कम्यूटेशन जो दिया है उन्मूलन, कम्यूटेशन का उन्मूलन करना बहुत ही ज़रूरी है, ये आवश्यक परिवर्तन में के अंतर्गत आता है, इसलिए इसको आप याद रखिए। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला कह रहा है यूजेटी में यन क्षेत्र उतने देर तक वोल्टेज विभाजक के रूप में कार्य करता है जब तक कि एमीटर क्षेत्र में एमीटर करंट की मात्रा शून्य मूल्य। कहने का मतलब यूजेटी आप अभी पढ़े होंगे, यूजेटी जो होता है दो लेयर वाला, तीन टर्मिनल दो लेयर का एक बना होता है। ये देखिए यहाँ पे हम छोटा सा पी का भाग लगा देते हैं और ये पूरा हमारा एन का भाग होता है और ये टर्मिनल वन और टर्मिनल टू होता है और ये हमारा इमीटर होता है। टर्मिनल वन और टर्मिनल टू, ये टी वन हो गया मान लीजिए, ये टी टू हो गया और ये क्या हो गया, इमीटर हो गया। अब यही कह रहा है कि जो एन क्षेत्र है उतनी देर तक वोल्टेज का विभाजक के रूप में कार्य कर सकती है, ये जो वोल्टेज की विभाजक, जब तक एमीटर क्षेत्र में एमीटर की करंट की मात्रा अगर ये जब तक जीरो रहेगा तभी ये विभाजक की काम करेगी। साथियों वोल्टेज विभाजक का मतलब ये समझना है कि वोल्टेज डिवाइडर के रूप में काम करेगी। जब तक अगर ज्यों ज्यों ही ये शून्य से आगे बढ़ा त्यों ही ये वोल्टेज डिवाइडर के रूप में काम करना बंद कर देगा। इसका क्वेश्चन का मतलब यही हुआ। तो इस अगला क्वेश्चन देखते हैं। साथियों एक निवेदन है कि अगर आपको वीडियो अगर अच्छा लग रहा है तो एक लाइक एक लाइक जरूर कर दें, जिससे हमारा मोटिवेशन बना रहेगा और हम इसी तरीके से विभिन्न एग्जाम्स के पेपर्स और थ्योरीज हम आपके सामने लेकर के आएँ, जिससे जो है कि आपको भी बेनिफिट मिले। साथ साथ आप जो भी आपके साथ के जो फ्रेंड वगैरह हैं, ग्रुप वगैरह हैं, व्हाट्सएप ग्रुप, उसमें शेयर कर दीजिए, जिससे क्या है कि आपको अगर अच्छी चीज़ें आप शेयर करते हैं, याद रखिए एक चीज़ याद रखिए, अगर आप अच्छी चीज़ें शेयर करते हैं तो आपके पास भी अच्छी चीज़ें ही शेयर होके आती हैं। ये हमेशा याद रखिए। इस भावना से आप पढ़ाई करेंगे तो ये बहुत ही बेहतर भावना है और बहुत ही ज़्यादा कामगर भावना है और बहुत आपको फ़ायदा मिलेगा। तो साथियों ये देखिए अगला क्वेश्चन कर रहा है, निम्नलिखित विकल्पों में से प्रतिरोधकों के कार्य को पहचान करें। अब ये देखिए बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, आपको कुछ नहीं करना है साथियों। एग्जाम में हाल में जब भी बैठे हैं तो रिलैक्स मोड में बैठे हैं और जो है कि आराम से अपना दिमाग पूरा फोकस करके ये पूरा क्वेश्चन पे, क्वेश्चन में कुछ नहीं होता, क्वेश्चन में आपको सबको पता है कि आप थ्योरी पढ़ के आए हुए हैं, आप जो भी मतलब पढ़ाई करके आए हुए हैं, आपको सब चीज़ सब चीज़ के बारे में पता है, वही चीज़ें पूछी जाती हैं जिसके बारे में आपको पता होती है। बशर्ते उसमें प्रेजेंट ऑफ माइंड का बहुत ही रोल होता है, प्रेजेंट ऑफ माइंड का। और अगर आप प्रेजेंट ऑफ माइंड अपने लगा लिया तो जानिए आपका कोई भी एग्जाम बचेगा नहीं।
क्योंकि जो जो भी हमारे एग्ज़ाम जो सेट करते हैं पेपर को, वो हमेशा यही चेक करते हैं कि आप तत्काल टाइम में कम समय में कितना अधिक से अधिक सोच सकते हैं। तो इसीलिए क्वेश्चंस को अगर नहीं समझ में आता है तो हमारा मतलब कि जो पॉइंट ऑफ व्यू है उससे आप दो बार कम से कम पढ़ लीजिए और आसानी से मतलब ईमानदार या आप रिलैक्स होकर के पेपर दीजिए, कोई दिक्कत नहीं आएगा। आइए देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या कर रहा है। करा प्रतिरोधकों प्रतिरोधकों के कार्य का पहचान कीजिए। अब आपको सभी को पता है कि जो रेजिस्टेंस होते हैं या फिर जो भी हमारा रजिस्टर होगा वो क्या करता है, ये हमारा केवल और केवल इसका काम क्या होता है, करंट को रोकने का, वोल्टेज प्रवाह को रोकना है, सीधे सीधे गलत हो गया। एसी डीसी दोनों का प्रवाह का बहने देना, एसी डीसी दोनों प्रवाह का को बहने देना, बहने देना का तो मतलब नहीं है कोई, इस बहने देना ये भी गलत हो गया। एसी करंट के प्रवाह को बहने देना, फिर भी बहने देना, आपको बस ये प्रतिरोध जहाँ लग गया वहाँ रोकने का काम आ गया। तो रोकने में केवल एक ही ऑप्शन है और एक ऑप्शन ये है, ये दोनों तो बहने देना है तो इसे आप काट दीजिए बिना देखे ही। बाकी अब बात करें कि वोल्टेज की बहने रोक रहा है और करंट के रोक रहा है, तो आप सभी को पता होगा जो प्रतिरोध होता है वो केवल करंट को रोकता है, वोल्टेज को नहीं रोकता है। तो साथियों इस तरीके से आपका राइट आंसर डी हो जाएगा। आप देखिए अगर क्वेश्चन आपको नहीं समझ में आते हैं कि क्या कह रहा है तो आप ऑप्शन का सहारा ले सकते हैं, ऑप्शन से आप अच्छा तरीके से आप जो एलिमिनेट करके आप क्वेश्चंस का आंसर कर सकते हैं। अब देखिए कह रहा है कि स्क्वायरल केज इंडक्शन मोटर में प्रारंभिक टार्क के कारण कम होता है, मतलब कि कहने का मतलब प्रारंभिक टार्क किसके कारण कम होता है। तो आइए देखते हैं क्या कह रहा है, उच्च प्रारंभिक करंट और उच्च प्रारंभिक प्रारंभिक ऊर्जा घटक, ये जो हमारा होता है इसके कारण क्या होता है, जो प्रारंभिक टार्क होता है आप सभी को पता होगा, जो squirrel cage squirrel cage induction motor की बात करें, अगर इंडक्शन मोटर और इसी की बात करें स्लिप रिंग, स्लिप रिंग अभी पिछले वीडियो में अगर जिसको नहीं पता होगा, पिछले वीडियो में हमने स्क्वायरल केज और स्लिप रिंग के बारे में चर्चा की है, उस वीडियो को आप जरूर देखें, आपको ज़्यादा बेनिफिट मिल जाएगा। तो देखिए जो स्क्वायरल केज है इसमें क्या होता है, केवल और केवल स्टार्टिंग टार्क कम होता है, लेकिन ये सबसे ज़्यादा यूज होने वाला मोटर है। लेकिन स्लिप रिंग की जब बात करें तो इसका स्टार्टिंग टार्क ज़्यादा होता है और बाकी ये लासेज, इसका लासेज बढ़ जाते हैं क्योंकि इसमें एडिशनल हमारा रेजिस्टेंस लगाते हैं। तो साथियों जो स्क्वायरल केज मोटर का स्टार्टिंग टार्क है यही पूछ रहा है, स्टार्टिंग टार्क जो होता है कम होता है, तो क्यों होता है? तो देखिए जो आपको सभी को पता होगा जो इंडक्शन मोटर होता है, इंडक्शन मोटर स्टार्टिंग कंडीशन में क्या, स्टार्टिंग कंडीशन में छः से सात गुना करंट लेता है, छः से सात गुना करंट लेता है, अब सप्लाई करता है, मतलब सप्लाई से अपना अपने अंदर लेता है, इसलिए स्टार्टिंग में बहुत ही ज़्यादा जो है कि करंट लेता है और ये ऊर्जा का घटक बहुत ही ज़्यादा, प्रारंभिक ऊर्जा घटक जो होती है बहुत ही अधिक होने के कारण जो प्रारंभिक टार्क होता है वो क्या हो जाता है, घट जाता है। इसको आप याद रखिएगा। अब इस तरीके से अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा है एक मर्क्यूरी वेपर लैंप में भरा होता है। सिंपल सी बात है साथियों, जब मर्क्यूरी वेपर लैंप ही की बात कर रहा है, आप ऐसे समझिए, कुछ नहीं समझने की कोई जरूरत नहीं। जब मर्क्यूरी वेपर लैंप, आपको सभी को पता होगा आप अगर नहीं पता है तभी आप जान लीजिए कि हमारे जो लैंप्स होते हैं, लैंप्स, इनके नाम हम इनके अंदर जो भरे हुए मटेरियल होते हैं उन्हीं के नाम पे हम जनरली रख देते हैं। जैसे मान लीजिए सोडियम वेपर लैंप हो गया तो उसमें क्या होता है, सोडियम का भरा होता है। फिर निर्वात है, मतलब कि उसमें कुछ भी नहीं भरा तो निर्वात लैंप हो गया। गैस भरा है तो गैस डिस्चार्ज या गैस लैंप हो गया। इस तरीके से आप मरकरी की बात करें तो मरकरी वेपर लैंप, तो इसमें मरकरी वेपर लैंप की बात ही कर रहा है तो इसमें सिंपल सी बात है, उसमें क्या भरा होगा भाई, मरकरी भरा होगा, तो इसलिए उसका नाम पड़ गया मरकरी वेपर लैंप हो गया। इस तरीके से इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, चौथा नंबर हो जाएगा। अगला देखते हैं, अगला कह रहा है यदि आर्मेचर को शॉर्ट सर्किट या ओपन सर्किट किया जाता है तो यूनिवर्सल मोटर में होता है। सिंपल सी बात है साथियों, अगर कोई भी मशीन है या कोई भी आर्मेचर है, अगर उसमें शॉर्ट सर्किट होगा या ओपन सर्किट होगा तो स्पार्किंग बहुत ही अधिक होगी। अब अभी आप जनरल तरीके मशीन की बात ही छोड़ दीजिए, आप घर की सप्लाई लेकर के देखिए। अगर आप क्या करते हैं, दो तार लीजिए, सप्लाई से लगा हो और दोनों तार को आपस में कभी एक बार एक बार वो सटा लीजिए और एक बार हटाइए तो देखिए कितना तेज स्पार्क होता है। तो यही पूछ रहा है, तो आपने यहाँ तो आर्मेचर में दे रखा है तो इसलिए इसमें क्या होगा, भारी स्पार्किंग होगी। अगला देख लेते हैं, अगले की बात कर रहा है, कह रहा है इलेक्ट्रॉनिक परिपथ में प्रयुक्त ट्रांजिस्टर एक होता है। कुछ नहीं, दीर्घ मतलब कि जो भी हमारे इलेक्ट्रॉनिक्स होते हैं, इसमें पूछा ट्रांजिस्टर का जो देखिए, अब आपको ये नहीं समझ में आएगा अगर कि कैसे होता, क्या होता, क्या पूछना चाहता है, तो आप इसमें देख लेंगे तो इसमें आपको पता चल जाएगा कि इसके ट्रांजिस्टर की आयु मतलब कि एज की बात कर रहा है, एज की बात कर रहा है कि कितना देर तक चलेगा। तो याद रखिए जो ट्रांजिस्टर हम जो भी लगाते हैं, ट्रांजिस्टर के आने से हमारे इलेक्ट्रॉनिक क्षेत्र में पूरा एक क्रांति आ गई। यही कारण था कि ये जो ट्रांजिस्टर था इसकी जो एज थी और ये जो मजबूती थी ये इसकी बहुत ही अधिक थी। तो इस तरह से इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, एक हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन इन्होंने कहा रहा है कि सुरक्षित उपयोग के लिए एक पेपर से बने अवरोध यानी इंसुलेटर का अधिकतम कार्य कार्यकारी तापमान होता है। अब देखिए जो पेपर से पहले तो देखिए, पहले बात करिए पेपर, अगर आपको पता होगा कि जो हम इंसुलेशन का क्लासिफिकेशन करते हैं, इंसुलेशन का क्लासिफिकेशन करते हैं, आपको पता होगा ये हमारा आपका क्लास करते हैं, यस क्लास वाई क्लास का है, ए क्लास का है, मतलब इस तरीके से आप करते हैं। ये हो गया आपका क्लास, लिखिए ये हमारा क्लास होता है, Y class, A class, E class, B class, F class, H class, C class, इस तरीके से होता है। तो देखिए ये इसमें होता है जो 90 डिग्री होता है, इसमें 105 डिग्री तक होता है, इसमें 120 डिग्री तक होता है, इसमें 130 डिग्री तक होता है, और इसमें उसका 100 आपके पास पचपन डिग्री तक होता है और इसमें 180 डिग्री तक होता है और इसमें 180 प्लस डिग्री तक होता है 180 से एबव डिग्री तक होता है। तो इस तरीके से आप याद रख लीजिएगा। बाकी आपको ये याद रखना है, केवल और ये याद रखना है कि जो पेपर, रबड़ या और जो भी हमारे इक्विपमेंट होते हैं वो किस श्रेणी में आते हैं, जो जनरल पर्पस इंसुलेटर के लिए यूज करते हैं वो किस श्रेणी में आते हैं। तो याद रखिए जो पेपर, रबड़ और ये हमारा लकड़ी वगैरह होते हैं तो ये हमारा वाई वाले क्लास में इंक्लूड होते हैं, वाई क्लास में इंक्लूड होते हैं, यानी वाई क्लास के इंसुलेटर कहे जाते हैं। वाई क्लास के इंसुलेटर कहे जाने के कारण वाई क्लास का भी आपने देखा कि जो वाई क्लास का जो हमारे पास इंसुलेटर होता है उसका जो टेम्परेचर होता है 90 डिग्री तक वेरी करता है। तो इसलिए जब वाई क्लास के हैं तो हमको पता चल गया, तो ये क्या हो गया, 90 डिग्री तक हो गया। अगला देख लेते हैं। अगला कह रहा है कोरोना का प्रभाव घटाया जा सकता है। अभी हमने आपको पीछे बताया कि कोरोना क्या होता है, कोरोना कैसे क्या कर किया जा सकता है। तो याद रखिए कि जो कोरोना होता है उसको हमें घटाने के लिए हमें क्या करना चाहिए, निर्वाहक कंडक्टर यानी कि कंडक्टर के बीच का अंतर क्या करते हैं बढ़ा दें अगर, तो क्या हो जाएगा, कोरोना का प्रभाव कम हो जाएगा। इस तरीके से इसको याद रखिएगा। अगला देखते हैं। अगला कह रहा है दो इलेक्ट्रोड वाले बल्ब को कहते हैं, दो इलेक्ट्रोड वाले बल्ब को। अब देखिए दो इलेक्ट्रोड इन्होंने दे रखा है, तो अभी हमने आपको ट्रायक और डायक जब बताया, जब ट्रायक और डायक बताया तो ट्रायक में हमने बताया तीन टर्मिनल के कारण ट्राई आ गया, डायक बता दिया तो दो टर्मिनल के कारण डायक आ गया। तो इसी तरीके से दो इलेक्ट्रोड है तो इसमें क्या होगा भाई, डायोड होगा। डायोड देखिए ये जो नामकरण किया जाता है ये उसके पर्पज काम से ही नामकरण किया जाता है, इसलिए आप अपना प्रेजेंट ऑफ माइंड एग्जाम में लगा सकते हैं। अगर आपको क्वेश्चन अगर नहीं पता है तब भी आप इजीली आप लगा करके आप सॉल्व कर सकते हैं। तो इसलिए दो इलेक्ट्रोड वाले को क्या कहेंगे भाई, डायोड कहेंगे। अब अगला कह रहा है, अगला कह रहा है कि निम्नलिखित जनरेटरों में से किस कुंडलन यानी क्वाइल के दो भागों में बांटा गया है। अब सिंपल सी बात है, दो भागों में बांटा, कोई भी अगर मान लीजिए शंट जनरेटर है तो इसमें जो वाइंडिंग होगी एक ही भाग में शंट में होगी, जो सीरीज है शंट कंपाउंड है तो ये हमारा क्या है, शंट कंपाउंड का मतलब क्या है, जो हमारा शंट है उसको कंपाउंड कर दिया गया। लेकिन देखिए कंपाउंड वाउंड जनरेटर जो होता है, जो कंपाउंड वाउंड जनरेटर मतलब कंपाउंड वाउंड मतलब कि क्या हो गया, आपके पास सीरीज भी है और ये शंट भी है, इसलिए क्या हो जाएगा इसमें दो भागों में हम बांट लेते हैं, इसलिए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, फोर नंबर हो जाएगा। अगला देखते हैं। अगला कह रहा है यदि रोटर और स्टेटर के घूम घूमते चुंबकीय क्षेत्र को समान गति से घुमाया जाता है तो मोटर होते हैं। अब सिंपल सी बात है, कह रहा है कि इस रोटर का भी और स्टेटर का भी चुंबकीय क्षेत्र क्या हो, समान गति से घूमे। अब मतलब आपको हमने पिछले वीडियो में बताया था कि जो स्टेटर था, जो स्टेटर के जो फ्लक्स जनरेट होते थे उसकी जो स्पीड होती थी उसी को हम क्या कहते थे, सिंक्रोनस स्पीड। क्योंकि आपको पिछले वीडियो में पीछे ऊपर क्वेश्चन मिल गए हैं कि जो सिंक्रोनस मशीन में स्टेटर का कॉलर जो फ्लक्स होता है वो जिस स्पीड से घूमता है उसको क्या कहते हैं, सिंक्रोनस स्पीड कहते हैं।
सिंपल सी बात। अब ये कह रहा है कि रोटर का भी जो हमारा चुंबकीय फ्लक्स है उसको भी इसी के बराबर कर दिया जाए, इसी के बराबर, एन एस के बराबर। तो जब दो रोटर और स्टेटर का दोनों की बात करें, जब मतलब कि दोनों ही फ्लक्स, चुंबकीय फ्लक्स का जो गति होता है अगर आपस में बराबर हो जाए, वो भी बराबर होकर के किसके बराबर हो जाए, सिंक्रोनस स्पीड के बराबर हो जाए, तो उस मशीन को हम क्या कहते हैं, सिंक्रोनस मशीन या सिंक्रोनस मोटर कहते हैं। साथियों इस तरीके से आप याद रखिए, थोड़ा थोड़ा अगर कंसेप्ट आप याद रखेंगे तो आप इजीली आप जो है कि कर ले जाएंगे, कोई दिक्कत नहीं आएगा। अगला देखते हैं, विद्युत विद्युतीय तारों और केबलों में इस्तेमाल किए जाने वाले संवाहक सामग्री हैं। अब सिंपल सी बात है साथियों, आपको पता होगा जो विद्युत तार हैं या फिर केबल है उसमें किस मटेरियल का प्रयोग किया जाता है। लोहा का तो हम कभी नहीं कर सकते, जस्ता का भी तो नहीं करते हैं, टीन का भी तो नहीं करते, केवल बचा हमारे पास कॉपर, इसी का तो हम करते हैं। तो इसलिए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, डी हो जाएगा। अगला देखते हैं, अगला कह रहा है यदि करंट का मान लगातार एक क्षण से दूसरे क्षण परिवर्तित होता है तो उसे क्या कहते हैं। आपको पता ही होगा जो एसी होता है इसमें आई की जो वैल्यू होती है टी के सापेक्ष क्या होता है, कांस्टेंट बना रहता है। लेकिन वही हम क्या करें, अगर एसी की बात करें तो हर पल क्या होता है, ओमेगा टी के रिस्पेक्ट में आई की वैल्यू हर पल बदलता रहता है। यानी कि एक क्षण मान लीजिए कुछ और था, दूसरे क्षण यहाँ हो गया, तीसरे क्षण यहाँ हो गया, तो उसको क्या कहेंगे, अल्टरनेटिंग करंट कहेंगे। बस डिफिनीशन आपको पता है, बस आप इजीली कर ले जाएंगे। अगला क्वेश्चन कह रहा है ओम के नियम अनुसार, ओम के नियम के अनुसार क्या होता है, कुछ नहीं, जो प्रतिरोध का तापमान निरंतर होना चाहिए। ये देखिए बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। इन्होंने दे रखा है कि करंट वोल्टेज का अनुपात होता है, करंट वोल्टेज के विरुद्ध का अनुपाती होता है, वोल्टेज निरंतर करंट बदलता रहता है। ये देखिए सारे के सारे जो हमारे ये इसको छोड़ दिया जाए, अगर निरंतर करंट बदलता रहता है इसको छोड़ दिया जाए तो ये दोनों ये दोनों इसको मान लीजिए छोड़ दिया जाए तो बदलेगा नहीं, लेकिन करंट वोल्टेज के विरुद्ध करंट अनुपाती होता है, ये तो आपका इजीली गलत हो गया। लेकिन आप अगर अगर एग्जाम में बैठते हैं तो ये आप ओम्स का नियम आप इजीली जानते होंगे, जो भी प्रोपोर्शनल टू आई होता है, तो इसके आधार पे क्या कर लेंगे आप, करंट वोल्टेज के अनुपातिक होता है, ये आप लगा के चले आएंगे। लेकिन साथियों याद रखिए जब भी बात करेगा तो आपका ओम्स के नियम का जनरली जब भी आप ओम्स के नियम के बारे में अगर कोई व्याख्यान दें, अगर उसमें ऑप्शन दिया हुआ तो आप हमेशा याद रखिए कि जो प्रतिरोध का तापमान होता है वो निरंतर होना चाहिए, मतलब कि कांस्टेंट होना चाहिए। साथियों ये चीज़ ध्यान रखिए कि ऑप्शन में कहीं ये तो नहीं दे रखा है कि जो प्रतिरोध का तापमान या फिर जो भी टेम्परेचर के बारे में अगर बात करेगा तो वही ऑप्शन हमेशा सही होगा। इसलिए हमेशा सही होगा क्योंकि जो ओम्स के नियम के अनुसार जो पूछा जाता है, ये ओम्स के नियम का कंडीशन पूछा जाता है। क्या कंडीशन पूछा जाता है? तो अगर कंडीशन की जब बात करेगा तो हमेशा ऑप्शन में उन्होंने दे रखेगा कि जो ताप तापमान होगा वो कांस्टेंट होना ही चाहिए। किसी तरीके आपने ओम्स के नियम के अनुसार पढ़ा भी होगा कि ताप दाब भौतिक अवस्थाएं क्या हो, परिवर्तन ना हो, मतलब कि स्थिर हो। तो इसलिए आप हमेशा इसी इसी ऑप्शन को आंसर लगाइएगा। ये वोल्टेज और करंट के अनुपातिक तो होता है, ये अलग की बात है, लेकिन जब अगर प्रतिरोध तापमान के समान मतलब कि कांस्टेंट ना हो तब की बात होती है। अगला देखते हैं, अगला क्या कर रहा है, अगला कह रहा है एक पोल से दूसरे पोल के प्रभाव से गुजरने पर आर्मेचर के करंट में परिवर्तन को कहा जाता है। सिंपल सी बात है, एक पोल से दूसरे पोल से गुजरने के बाद आर्मेचर करंट के परिवर्तन। आप देखिए जो कम्यूटेशन होता है इसका डिफिनीशन ही होता है। जब जो कम्यूटेशन होता है, अगर आपने पढ़ा होगा कम्यूटेशन का डिफिनीशन अच्छी तरीके से, तो आपको पता होगा कि अगर जब कोई भी करंट, कोई भी करंट अपने मतलब कम्यूटेशन टाइम पीरियड के अंतर्गत, ये कम्यूटेशन टाइम होता है, कम्यूटेशन टीसी होता है जो कम्यूटेशन, इसके अंतर्गत अपनी पोलरिटी क्या कर ले, चेंज कर ले। यानी कि पहले अगर पी पोल में जा रही थी तो अब एन पोल में चली जाए, तो इसी क्रिया को क्या कहते हैं, कम्यूटेशन कहते हैं। और इजीली अगर पूरा का पूरा चल गई तो गुड कम्यूटेशन हो गया, अगर थोड़ा सा कम चली गई तो बैड कम्यूटेशन हो गया। बस यही है, कुछ नहीं है। तो बाकी आप इजीली इसका राइट आंसर लगा लेंगे। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा है न्यूट्रल पॉइंट को अर्थ इलेक्ट्रोड से जोड़ने वाली कंडक्टर तार को क्या कहा जाता है। अब जो ये मान लेते हैं हमारा न्यूट्रल तार है, अब इसको क्या करते हैं, हमने क्या किया, ग्राउंड कर दिया। अब ये पूछा इस तार को अर्थ से जोड़ने वाले तार को क्या कहेंगे। बस आपको इतना ही समझना है कि वो क्वेश्चन में कहना क्या चाहता, बाकी आपको सारे सारे सारी चीज़ें पता है। तो सिंपल अर्थ निरंतर चाल, निरंतरता चालक का कोई मतलब नहीं है, अर्थ वाष्प का कोई मतलब नहीं, अर्थ लेड का कोई मतलब, ये तो दोनों वैसे गलत हो गए। बाकी अगर आपको अगर कन्फ्यूजन भी होता है तो इन दोनों ऑप्शन में कन्फ्यूजन होगा। तो याद रखिए ये क्या कह रहा है, न्यूट्रल पॉइंट को अर्थ से जोड़ने वाली कंडक्टर तार को कहते हैं कि अर्थ सप्लाई मतलब कि अर्थ को सप्लाई करने वाला जो तार होगा उसी, उसका नाम हो जाता है अर्थ को सप्लाई करने वाला। यानी कि कोई करंट अगर न्यूट्रल में आ जाती है तो उसको क्या करे, अनवांटेड करंट जो मतलब कि हम नहीं चाहते हैं वो अगर आ जाती है तो अर्थ को क्या कर दे, सप्लाई कर दे, इसीलिए उसका नाम पड़ा अर्थ सप्लाई। अर्थ निरंतरता चालक मत बताइएगा, अर्थ निरंतरता चालक मत बताइएगा, अर्थ सप्लाई मतलब कि कोई भी अगर करंट यहाँ आ जाती है जो हम नहीं चाहते हैं तो वो क्या करे, तुरंत अर्थ को सप्लाई कर दे, इसलिए उसका नाम पड़ गया अर्थ सप्लाई, इसलिए इसका ये हो गया। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा है चुंबकीय बल के पीछे फ्लक्स घनत्व की लैगिंग को कहा जाता है। सिंपल सी बात है, आप कहने का मतलब यही है कि जो जो मैग्नेटाइजिंग फोर्स होता है, बल होता है और जो घनत्व होता है, इसमें लैगिंग हो जाता है, इसी को तो हम हिस्टेरिसिस कहते हैं। ये देखिए, अगर आप हिस्टेरिसिस का ग्राफ अगर आप बनाते हैं तो इधर देखिए, इधर एच है, मैग्नेटाइजिंग फोर्स है, अगर इधर हम मान लेते हैं क्या है, बी है, मतलब चुंबकीय फ्लक्स है, तो इधर क्या हो गया, मान लेते बढ़ रहा था और अचानक बढ़ने के बाद सेचुरेट हो गया और यहाँ के बाद आप कितना हो फोर्स लगाइए मैग्नेटिक फ्लक्स बढ़ेगा नहीं। फिर हम क्या करें, घटाना चाहते थे, घटाने लगे, तो जो हम फोर्स ला करके यहाँ तो जीरो कर दिए, लेकिन जो मैग्नेटिक फ्लक्स जीरो नहीं हो पाया, इतना जो पीछे चला गया, इसी घटना को हम क्या कहते हैं, इसी घटना को हम क्या कहते हैं, जो है कि इसी ये जो इतना पीछे हो गया इसी को क्या हिस्टेरिसिस लॉस कहते हैं साथियों। इसको याद रखिए हमेशा, जो फ्लक्स घनत्व होता है पीछे रह जाता है मैग्नेटाइजिंग फोर्स से, इसी को क्या कहते हैं, हिस्टेरिसिस लॉस कहते हैं। बस इतना याद रखिए और कुछ नहीं हिस्टेरिसिस लॉस के लिए। निम्नलिखित में कौन सा उपकरण जनरेटर और ओम मीटर का संयोजन है? बस कोई बात नहीं है, तो आपको पता होगा जो मेगर होता है इसमें डीसी जनरेटर लगा होता है, जनरेटर लगा होता है, और चूंकि ये रेजिस्टेंस नापला, नापता है इसलिए ओम मीटर का इसमें सिद्धांत यूज किया जाता है। इसलिए जनरेटर डीसी जनरेटर की तरह फील्ड कॉइल होती है, कॉइल घुमा करके इसमें वोल्टेज को जनरेट किया जाता है, और ओम मीटर चूंकि रेजिस्टेंस नापता है, high resistance resistance ohm, ohm resistance meter का सिद्धांत लगता है, इसलिए ये जो मेगर होता है मेगर में ही ये दोनों प्रॉपर्टी उत्पन्न रहती हैं, तो इसलिए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा साथियों। इस तरीके से आज का सेशन हम यहीं समाप्त करते हैं। तो आ, अगर वीडियो आपको अच्छा लगता है तो आप लाइक शेयर जरूर सब्सक्राइब जरूर कर लें। साथ ही साथ साथियों वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।